जाले भड़वही से आती हूँ और भन्यवाद का सर जी गरदिनों मुझे यहाँ मुझे अपनी कविता पाठ करने के लिए मैं हर रोज की तरह सिर्प एक बात क्याना चाहती हूँ कि हमारी संख्या बहुत कम है हमारी संख्या को पढ़ाया जाए और आज मैंने अपनी संख्या को ले कर ही इसमें चार लाइने जोड़ी है यदि वो लाइने जो लोग यहां नहीं आते हैं उन्हें बुरी लगती हैं तो मुझे आप माफ कीजिएगा पर यदि मैं रसना करती हूँ तो मेरा यह धर्म है कि मैं निस्पक शुरूप से अपनी बातों को रखते हूँ और मैं अपनी करता शुरू करती हूँ हरोज की तरह मेरा नारा वही है कि कितना और डराओगे अब नहीं डरेंगे हम और वेतनवान अधितार हमारा लेकर रहेंगे हम और अब मैं अपनी कविता करती हूँ क्रांतिकारी हूँ मैं क्रांतिकारी हूँ मैं क्रांतिज्वाला लेकर आई हूँ करू समर्पित सबकों मैं कलशाला लेकर आई हूँ मेरा अधीर तन्मन अगनिवेश में जलता है, जिसमें तुम भी धदक उठो, वह अगनिशाला लेकर आई हूँ, करू तुम्हार के सब्सकों में अगनिशाला लेकर आई हूँ नियोजित करके तुमने हमको सिक्षा मित्र कहला दिया, छीचा लेदर कहकर हमको घाव भी गहरा दिया, हमने निजी सिक्षक से बढ़कर सिक्षय का पर्चम लेहरा दिया, और वेतनमान की खातिर मैं वह पर्चम शाला लेकर आई हूँ, मैं करू समर्पित सबको वह कविमाला लेकर आई हूँ, मैं ये वही चार पंक्तियां हैं जिनसे किसी कोई अधिकस्ट हो तो मैं चमा चाहूंगी, मैं आवाज उन्हें लगाती हूँ, जो घरों में बैठे सोय हैं, मैं आवाज उन्हें भी लगाती हूँ, जो बाजारों में खोये हैं, उनका इस वेतनमान पर कोई अधिकारिक कुछ और कही मत बोलो तुम बस मान वही धारण कर लो और प्रसासन क्या हिम्मत तोड़ेगी बस असायोग वही धारण कर लो मैं मान वही यही पड़े रहे मानिशाला लेकर आई हूँ करू समर्पित सबकोवा कविशाला लेकर आई हूँ और अन्त में बाबा साहब की वन्शज हूँ इतिहासों से लड़ना सिखी हूँ कैसे कोई अधिकार छिनले दसकों से लड़ती आई हूँ सुनलो तुम शुशासन बाबु हेमा नहीं डरती किसी की गिदर भगी से आप सब उप्रे धारण को वह कविशाला लेकर आई हूँ करू समर्पित आप सब को मैं वह कविशाला लेकर आई हूँ